gmail की एक गुप्त tips, क्या होगी ये गुप्त tips, आप जानने में ज़रूर इंटरेस्टेड रहेंगे। तो चलिए सबसे पहले मैं डेमो दिखाता हूँ। मैं यहाँ पे मेरा मोबाइल ओपन कर रहा हूँ और मोबाइल में मैंने ऑलरेडी gmail ओपन करके रखा है, साइड में आपको दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे पहला ईमेल जो आया है मुझे एक्सेल tutorial की तरफ से आया है, टेक एक्शन इमीडिएटली। चलिए मैं ये ईमेल ओपन करके आपको दिखाता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे टैप किया, ये ईमेल मैं पढ़ने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे लिख के आ रहा है verify identity, to view this email you must first confirm your identity, a one time passcode will be sent dot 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 mobile number zero one something, right। तो मुझे इस ईमेल को ओपन करने के लिए पहले पासकोड एंटर करना पड़ेगा। सेंड पासकोड पे मैं टैप करता हूँ। जैसे मैं टैप करूँगा मेरे मोबाइल पे एक पासकोड आएगा, उसके बाद ये ईमेल ओपन होगा। तो ऊपर पासकोड आ चुका है, मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ और नीचे मैं यहाँ पे इस पासकोड को पेस्ट करता हूँ और मैं सबमिट करता हूँ। अब देखते हैं ये ईमेल ओपन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे कुछ मैसेज है, योर अकाउंट इज डीएक्टिवेटेड वगैरह वगैरह, और नीचे कंटेंट एक्सपायर 22 नवंबर 2022। अब आज जो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वीडियो तो ये है 21 नवंबर, तो एक दिन के बाद ये ईमेल ऑटोमेटिकली एक्सपायर हो जाएगा। तो भैया ये मैंने कैसे किया होगा कि भाई अगर मैं किसी को ईमेल भेजता हूँ तो उससे ईमेल ओपन करने के पहले पासकोड मोबाइल पे पूछे, या फिर साथ ही में वो ईमेल एक दिन के बाद, एक पर्टिकुलर डे के बाद, एक वीक के बाद एक्सपायर हो जाए, उसके inbox से डिलीट हो जाए। तो ये अगर आप जानने में इंटरेस्टेड हो कि भाई gmail के अंदर ये भी होता है, confidential ईमेल भी भेजा जा सकता है, मतलब कोई भी ईमेल बिना पासकोड का ओपन कर ही नहीं सकता। तो आप जानने में इंटरेस्टेड हो तो ये वीडियो एंड तक देखिएगा। मैं सतीश, कंप्लीट Technology चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। लेके आओ gmail का ये हिडन फीचर। Let's begin. दोस्तों ये वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताऊं कि इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है SwifDoo PDF एडिटर, ये सॉफ्टवेयर कंपनी ने। जी हाँ, ये एक पीडीएफ एडिटर सॉफ्टवेयर है जहां से आप पीडीएफ को आसानी से एडिट कर सकते हैं। पीडीएफ में से पुराना टेक्स्ट हटा के नया टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं, या फिर आपको पीडीएफ में एनोटेशन ऐड करने, जैसे एरो ऐड करना है, रेक्टेंगल ऐड करना है, तो वो भी आप आसानी से ऐड कर सकते हैं। साथ ही में आप पीडीएफ को कॉम्प्रेस करना चाहते हैं तो वो भी आसानी से इस पीडीएफ एडिटर सॉफ्टवेयर की मदद से आप कर सकते हैं। पीडीएफ को आप अलग अलग सॉफ्टवेयर में कन्वर्ट भी कर सकते हैं। पीडीएफ टू वर्ड में कन्वर्ट कर सकते हैं, पीडीएफ को एक्सेल में कर सकते हैं, पीडीएफ टू पीपीटी कर सकते हैं, अलग अलग सॉफ्टवेयर में यहाँ पे कन्वर्ट भी किया जा सकता है इस पीडीएफ एडिटर सॉफ्टवेयर की मदद से। साथ ही में ये SwifDoo PDF एडिटर आपको बहुत सारे पीडीएफ फाइल्स आपके पास पड़े उनको मर्ज करने में भी हेल्प करता है। बहुत सारी पीडीएफ को मर्ज कर सकते हैं या फिर एक बड़ी पीडीएफ को आप स्प्लिट कर सकते हैं अलग अलग पेजेस में। और अगर आप चाहते हैं अपने पीडीएफ में वाटरमार्क ऐड करना तो वो भी आप कर सकते हैं। पीडीएफ में वाटरमार्क ऐड कर सकते हैं, पीडीएफ में आप सिग्नेचर ऐड कर सकते हैं। ढेर सारे फीचर्स ये SwifDoo PDF एडिटर आपको अवेलेबल करके देता है। तो अगर आप इसे डाउनलोड करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दी है। तो ये था SwifDoo PDF एडिटर के बारे में। फिलहाल अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। तो जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपको दिखाया कि हमें confidential ईमेल यानी कि एक gmail की गुप्त tips हमें सीखनी है, तो उसके लिए confidential ईमेल लिखने के लिए आप gmail में आ जाइए, आपके क्रोम ब्राउजर में gmail ओपन कीजिए या जो भी ब्राउजर है आपके पास उसमें gmail ओपन कीजिए। यहाँ पे कंपोज पे आपको क्लिक करना है ईमेल लिखने के लिए, आपको पता ही है ईमेल कैसे लिखा जाता है। उसके बाद टू में आपको ईमेल आईडी लिखना है जिसको आपको भेजना है। तो मैं यहाँ पे एग्जांपल के लिए एक ईमेल आईडी लिख रहा हूँ।
तो मैंने यहाँ पे ऊपर ईमेल आईडी लिखा है, उसके बाद मैं यहाँ पे सब्जेक्ट लिखूंगा। सब्जेक्ट मैंने लिखा है टेक एक्शन क्विकली, आप जो चाहिए वो लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैं ईमेल का एक फॉर्मेट लिखता हूँ जो कि मैंने उसे कॉपी पेस्ट मैंने किया है यहाँ पे। तो ये ईमेल लिख के हो गया। अब मैं इस ईमेल को सेंड करना चाहता हूँ तो मैं डायरेक्टली सेंड नहीं करूँगा। यहाँ पे सेंड बटन आपको दिखाई दे रहा है वैसे भी, राइट। तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली सेंड नहीं करूँगा। मैं क्या करूँगा, मैं जाऊँगा यहाँ पे, ये ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है टॉगल confidential mode, इस पर मैं क्लिक करूँगा। जैसे मैंने क्लिक किया, यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या हो रहा है। यहाँ पे एक पॉपअप आ रहा है confidential mode का, और जिसमें आपको सेट एक्सपायरेशन आ रहा है कि भाई आप इस ईमेल को कब एक्सपायर करना चाहते हैं। मैं चाहता हूँ कि भाई ये नेक्स्ट डे एक्सपायर हो जाए, मतलब एक दिन के अंदर अगर उसने पढ़ा नहीं, या फिर मैं एक वीक या एक महीना या तीन महीना, तो आप वो एक्सपायरेशन सेट कर सकते हैं यहाँ पे। तो आज है इक्कीस तारीख, तो ये बाईस तारीख को एक्सपायर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप पासकोड देना चाहते हैं, यस पासकोड, पासकोड के साथ मुझे प्रोटेक्ट करना है तो एसएमएस पासकोड यहाँ पे देना है और सेव बटन पे क्लिक करना है। याद रखिए यहाँ पे एसएमएस पासकोड और सेव। अब यहाँ पे जैसे आप सेव करोगे, नीचे देखिए कंटेंट एक्सपायर्स, कभी एक्सपायर होगा ये मैसेज भी आ रहा है। यहाँ पे आप एडिट करना चाहते हैं ये तो फिर से एडिट भी कर सकते हैं। अब मैं सेंड बटन पे क्लिक करूंगा, देखिए यहाँ पे कंप्लीट नहीं हुआ है, याद रखिए मैं सेंड करूंगा उसके बाद यहाँ पे एक पॉपअप आएगा, इसमें कंफर्म फ़ोन नंबर्स, भाई जिसको आप ईमेल सेंड कर रहे हो यहाँ पे ऊपर ईमेल आईडी दिखाई दे रहा है उसका, और आपको करना क्या है, यहाँ पे पहले कंट्री कोड सेलेक्ट करके उसका फ़ोन नंबर डालिए ताकि उसको ओटीपी मिल जाएगा उस पर, राइट। तो मैं यहाँ पे कंट्री में क्या सिलेक्ट करूँगा, ऑफकोर्स इंडिया सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे मैं मोबाइल नंबर डालूंगा। अब ये सारी चीज़ें मैं ब्लर रख रहा हूँ। अब मैंने यहाँ पे मोबाइल नंबर डाला है और मैं यहाँ पे सेंड बटन पे क्लिक करूँगा, राइट। जैसे मैंने सेंड बटन पे क्लिक किया है, ये ईमेल सेंड हो चुका है, राइट। अब मैं मोबाइल में आपको दिखाना चाहूँगा भाई कैसे आएगा ये। मोबाइल मैंने ओपन किया है, यहाँ पे रिकॉर्डिंग साइड में भी दिखाई दे रहा है आपको मोबाइल का, और मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर देता हूँ। तो यहाँ पे मोबाइल में आप देख सकते हैं ऊपर पहला ही ईमेल आ चुका है, Excel tutorial take action quickly. मैं इस पर टैप कर देता हूँ, इस ईमेल को मैं ओपन कर रहा हूँ मोबाइल में से। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे फिर से वही आ रहा है सेंड पासकोड। तो मैं यहाँ पे टैप करता हूँ सेंड का पासकोड पे। सेंड पासकोड पे टैप करने के बाद यहाँ पे ऊपर पासकोड आ रहा है, मैं इसे कॉपी करूँगा और नीचे आपको क्या करना पड़ेगा, पासकोड को पेस्ट करना पड़ेगा, सबमिट करना पड़ेगा और फिर ये ईमेल आप देख सकते, पढ़ सकते हैं जो भी है। यहाँ पे देख सकते हैं ईमेल आ चुका है पूरा पूरा, कंटेंट एक्सपायर भी डेट आपको दिखाई दे रही है। तो ये बेसिकली gmail का फीचर है, मुझे काफ़ी अच्छा लगा ये फीचर्स। बेसिकली उन लोगों के लिए हो सकता है जिनको कोई confidential ईमेल भेजना है और वो ईमेल लाइक inbox से एक दिन के बाद गायब हो जाए, एक दिन के बाद ये एक्सपायर हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा ऑटोमेटिकली, आपको करने की भी ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा दोस्तों। वैसे भी gmail के ऊपर मैंने और भी फीचर्स का एक वीडियो बनाया था, फिफ्टीन यूजफुल फीचर्स, तो वो वीडियो मैंने आई बटन पर लिंक दी है। साथ ही में अगर आपको मेरा टीचिंग स्टाइल पसंद है तो डिस्क्रिप्शन में मेरी वेबसाइट चेक कर सकते हैं, मेरे और भी चैनल है उनको भी आप ज़रूर चेकआउट कीजिए। ये tips अच्छी लगी है, ये मेहनत अच्छी लगी मेरी, तो वीडियो को लाइक कर देना यार, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखो, बाय बाय।